नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ यश्रितन आकपाल और आप देख रहे हैं स्टोरी हाओ ED ने शिल्पा शेटी और उनके पती राजकुंद्रा की 97.89 करोड की प्रॉपरटी कुर्क की है इसमें शिल्पा शेटी का जुहुवला फ्लैक और राजकुंद्रा के नाम पर रेजिस्टर्ड बंगला और इक्विटी शेज भी शामिल है मामला 2002 के बिटकोईन पॉंजी स्कीम घोटाले में मनी लॉंडरिंग से जुड़ा है इडी ने एक्सपर एक पोस्ट के जरिये ये जानकारी दी ऐसे में चले इस वीडियो में आपको बताते हैं कि कितनी है राजकुंद्रा और शिल्पा शेटी के पास कुल संपत्ती राजकुंद्रा के बिजनेस वेंचर की बात करें तो उनका वेपार कई देशों में फैला हुआ है राजकुंद्रा की कंपनी कई अलग-अलग सेक्टर्स में बिजनस करती है अपने रियल एस्टेट और ओटमोटिव वेंशर्स के अलावा राजकुंद्रा की कई कमपनिया है इनमें विवान इंडस्ट्री लिमिटेड भी शामिल है जो उनके बेटे के नाम पर है इसके अलावा ब्रिटेन की एक कमपनी में भी राजकुंद्रा डायरेक्टर और CEO के पदपर है पता दे शिल्पा शेटी और राजकुंद्रा का मुंबई में आलिशान रेस्टोंट्स की एक चेन भी है जिसमें दोनों का 50-50 फीसदी हिस्सा है राजकुंद्रा के पास मुंबई में एक आलिशान सी फेसिंग बंगला है इसकी कीमत करीब 100 करोड रुपे है इस घर में राज अपनी पतनी शिल्पा शेटी और दो बच्चे वियान और समीक्षा के साथ रहते हैं इस लक्जूरियस घर में सभी मौडल सुक्सुवधाय मौजूद है घर में एक बड़ी जिम है इसके लावा राजकुंद्रा के पास लंडन में भी एक शांदार विला और कई महेंगे डुपलेक्स अपार्टमेंट्स भी है कई रिपोर्ट्स में जिकर किया गया है कि राजकुंद्रा के पास आइकॉन एक बुर्ज खलीफा में उन्निस्वे फ्लोर पर भी ये गर है अपने खर्चीले और आलेशान लाइस्टाल के लिए मश्वूर राजकुंद्रा और शिल्पा शेटी के पास कई महेंगी कारे भी है इसके लावा शिल्पा शेटी के नेट वर्थ की बात करें तो वो करीब 1500 करोड रुपे है शिल्पा की ये कमाई रियालिटी शोज जज करते हुए, ब्रैंड एंडोर्समेंट्स करते हुए और एक्टेंट से हुती है वो एक जानी मानी फिटनेस आइकॉन भी है वही राजकुंद्रा के नेट वर्थ की बात करें तो अपने बड़े कारोबार सामराजिय के चलते हैं उनकी नेट वर्थ करीब 2800 करोड रुपे है यानि दोनों की नेट वर्थ मिलाके करीब 3000 करोड रुपे है बात करें उनके गाडियों की तो राजकुंद्रा के पास एक सेवन सीटर एस्यूवी है लग्शुरी सिडाम कार बेंटले फ्लाइंग स्पर और स्लीक ब्लैक ब्लाक बीम डबलू आई-8 का हाईब्रिड मॉडल भी है बस आज के लिए इतना ही आपको और किसकी संपत्ती जाननी है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए स्टोरी हाउफ को सब्सक्राइब करना ना भूलें